गृह मंत्रालय की मंजूरी के बिना भारत नहीं छोड़ सकते अफगान नागरिक, नई गाइडलाइंस जारी। हम सरकार से टकराव नहीं चाहते, ट्राइब्यूनल्स एक्ट पर लागू करने पर सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी। कोरोना से मौतों का आंकड़ा 160 दिनों में सबसे कम, एक दिन में 219 लोगों की गई जान। केरल में निपा वायरस के चलते जान गंवाने वाले बच्चे के घर पूछताछ के लिए पहुँची केंद्रीय टीम। दिल्ली शिक्षा में सर्वश्रेष्ठ योगदान देने वाले 122 शिक्षकों, प्रिंसिपलों को मिला सम्मान, टीचर्स को वर्ल्ड क्लास एक्सपोजर देगी सरकार। दिल्ली में बरसात, राजधानी पर मेहरबान रहेगा मानसून, 9 सितंबर तक बारिश के आसार। 11 लाख से ज़्यादा को लगी वैक्सीन। चंडीगढ़ में पिछले 24 घंटे में 2020 संदिग्ध मरीजों के टेस्ट किए गए, जिसमें से दो पॉजिटिव निकले। अभी तक साढ़े ग्यारह लाख से ज़्यादा को लगी वैक्सीन। चंडीगढ़ की पूरी आबादी को लगी पहली डोज, आठ लाख सत्ताईस हज़ार दो सौ साठ ने पहली डोज तो तीन लाख अट्ठाईस हज़ार चार सौ तैंतालीस लोगों ने वैक्सीन की दूसरी डोज लगवाई। कोरोना पॉजिटिविटी रेट अब ज़ीरो पॉइंट दस प्रतिशत। थमेंगे 2000 बसों के पहिए, अनिश्चितकालीन हड़ताल पर कच्चे कर्मचारी। पंजाब फिर गहरा सकता है बिजली संकट, सरकारी थर्मल प्लांट ठप, निजी भी हो सकते हैं बंद। पंजाब फार्मर प्रोटेस्ट, किसान विरोध को देखते हुए सुखबीर ने 100 दिन 100 हलके की यात्रा छह दिनों के लिए रोकी। हिमाचल किन्नौर में नेशनल हाईवे पर जूरी के पास भूस्खलन, यातायात प्रभावित। हिमाचल में सौ फीसदी लोगों को पहली डोज, पीएम मोदी बोले, कोरोना से लड़ाई में चैंपियन बना राज्य, स्वास्थ्य कर्मियों को दी बधाई।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अर्थ प्रकाश टीवी और बेल आइकन दबाना ना भूलें।